नमस्कार आप देखरें आम रोहा टीवी मैं हूँ आपके साथ स्रुस्टी मिश्रा सियासी रण में कब कौन पराया हो जाए कहा नहीं जा सकता कब किसके रास्ते अलग हो जाए ये भी कहा नहीं जा सकता लेकिन जनता की दिलों पर राज करने वाले अक्सर मैदान में खरे उतरते हैं जिहां अमरोहा के हसनपूर में ब्लॉक प्रमुख चुनाओ को लेकर एक खबर सामने आई है जहां सालों से बीजेपी का दावन थामने के बाद भी जब पाटी ने ममता देवी पर अपना भरोसा नहीं जताया तो ममता देवी ने ब्लॉक प्रमुख चुनाओ के लिए निर्दलिय दल बनाकर चुनाओ लड़ने का अलान किया है देखिए हमारी खास रिपोर्ट में मा की ममता बेमिसाल है फर्चाहे आम जंदगी हो याफर राजनीती ममता देवी हैं तो भाज़ पाई बीजेपी की राजनीती के समीन को मजबूत बनाने के लिए बहुत कुछ अम्रोहा के हसनपुर ब्लॉक में किया लेकिन राजनीती का दस्तूर बहुत निराला है जरूरी नहीं यहाँ जो आप की खौईश हो वो तैवक्त में पूरी हो सियासी गलियारे में मम्ता के साथ ऐसा ही हुआ मम्ता के बेटे और बीजेपी ने ता मुदित गुजजर की चा बस यही थी कि उनकी मा ब्लॉक प्रमुक के चनौव में हसनपुर में बीजेपी की ओर से ताविदार बने लेकिन ऐसा हुआ नहीं बीजेपी ने बबिता गुजजर पर अपना भरोसा जता है लेकिन मुदित और उनकी मा को विश्वास है जनता के भरोसे पर उनका विश्वास काबिल है इसलिए खुद मम्ता निर्दलिय ही सही ब्लॉक प्रमुक जुनाव में उतरी है मम्ता देवी को ये विश्वास उस विश्वास से आया जो तस्वीर में आपके सामने है हजारों की संख्या में मौजूद इन लोगों को मम्ता देवी और उनके बेटे मुदित गुजर पर है इसलिए ठिकट न मिलने से नाराज पूर्व ब्लॉक प्रमुक योगेश सिंग की भावी और युवा भाश्पानेता मुदित गुजर की मा मम्ता देवी ने भी अपना नमांकन करा कर ताकत का एहसास करा ऐसे में देखने वाली बात है कि बबिता गुजर के साथ भारती जनता पार्टी की ताकत को क्या मम्ता देवी चुनौती रेपाएंगी